हे दोस्तों हिंदी रिवी चनल पर आपका स्वागत है मिरा नाम है साहिद और आज हम बात करने वाले हैं मच अवेटेड बॉल्यूड सूपर हीरो मूवीज के बारे में जी हाँ अभी कुछ दिनों से ही बॉल्यूड में कई सूपर हीरो फिल्मों की बाते हो रही हैं जिन में से कुछ फिल्मों की इनाउसमेंट हो चुकी है कुछ फिल्मों की सूटिंग भी चालू है और कुछ फिल्में हमें आने वाले समय देखने को मिलेंगी जिसके लिए हर कोई बड़ी ही बेसबरी से इंतिजार कर रहा है तो आज हम उन्हीं फिल्मों के बारे में बात करेंगे पर हीरो फिलीम बरमासतर के बारे में तो हर कोई जानता होगा जिसे करीब 2 साल से बनाया जा रहा है हाला कि ये फिलीम पिछले ही साल दिसमबर में रिलीज होने वाली थी लेकिन सुटिंग में देरी के काराण फिल्म को पॉस्पोन कर दिया गया और अब ये फिलीम हमें दिस आपउर इस प्रिम में कॉलेज टुटेंट होंगे वहीं आलिया भड़ भी कॉलेज्स टुटेंट होंगी तो अब देखते हैं कि हमारा ये नया सूपर हीरो कैसा होता है और साथ इस सूपर हीरो का कोस्चुम किवकि एक सूपर हीरो अपने सूट के बिना कितना अधूरा है य लेकिन फिर बाद में क्या हुआ किसी को कुछ भी पता नहीं। लेकिन एक बार फिर ये खबर काफी ज़्यादा गरम हो रही है कि दीपी का पादुकौन आने वाले कुछ दिनों में एक फीमेल सूपर हिरो फिल्म की सुटिंग चालू करने वाली है। तो ये इंडियन सिनेमा के इतिहास में पहली बार होगा जब फिमेल सूपर हिरो पर फिल्म बनेगी जो कि बहुत बड़ी बात है क्योंकि इससे पहले इंडिया में ऐसी कोई फिल्म नहीं बनी है। सुनने में आया है कि इस फिल्म के सुटिंग 2020 के एंड तक स्टार्ट होगी और इसे 2021 में रिलीज किया जाएगा। इंडिया की पहली सूपर हिरो फ्रेंचाइस क्रिस कितनी बड़ी हिट है ये आप सब मुझसे बहतर जानते हैं। इस फ्रेंचाइस में अभी तक तीन फिल्में आ चुकी हैं जिसमें तीनों ही फिल्में एक से बढ़कर एक हैं। तो अब बारी है क्रिस फोर की जिसको पिछली फिल्म से काफी अलग बनाया जा रहा है। क्योंकि इस फिल्म में जहां रित्तिक रोसन सूपर हीरो हैं वहीं वो विलन का भी रोल प्ले करेंगे। मतलब की डबल रोल पर 2017 के बाद अभी तक इस फिल्म को लेकर कोई अपडेट नहीं आया है। जी हाँ 2017 में मीडिया में खबरें आई थी कि क्रिस फोर की सूटिंग जल्दी स्टार्ट होगी और इस फिल्म को 2020 में क्रिसमस की मौके पर रिलीज किया जाएगा। पर क्रिस फोर से जुड़ी अभी तो फिलहाल कोई भी अपडेट नहीं आई है कि आखिर में इस फिल्म की सूटिंग चालू भी है या नहीं तो क्या ये फिल्म इस साल रि最 आ नहीं ये किसी को नहीं पता। लेकिन ज़्यादा चांसे से हैं कि ये फिलिम अगले साल रिलीज होगी नमबर दो रणवीर सिंग प्लेर नागराज करेक्टर 7 दिसंबर 2019 को राज कॉमिक के स्टूडियो हेड संजी गुपता ने अपने फेस्बुक पर ये पोश्ट डाल के सब को चोका दिया था जिसमें साब साब लिखा है कि आजकल करन जोहर और रणवीर सिंग से नागराज की मुलाकाते बढ़ गई है मतलब की साफ है कि करन जोहर नागराज पर फिल्म बनाने की प्लानिंग कर रहे हैं जिसमें वो रनवीर सिंग को कास्ट करेंगे लेकिन अभी इस फिल्म में टाइम लगेगा यूँकि इस साल वैसे ही रनवीर सिंग की दो फिल्म में रिलीज होने वाली है वहीं 2021 में एक बड़ी फिल्म तक्द भी आने वाली है तो अगर नागराद पर फिल्म बन रही है तो ये फिलीम 2022 में ही देखने को मिलेगी। नमबर एक, मिस्टर इंडिया रिमेक। जी स्टूडियो ने अभी हाल ही में कन्फर्म किया है कि वो मिस्टर इंडिया पर एक ट्राइलोजी फिलीम सिरीज बनाने वाले हैं। जिसको अली अभाज जफर डारे करेंगे और वहीं इस फिलीम की स्टूरी को भी लिख रहे हैं। इस सिरीज को 1987 में आए अनिल कपूर की सुपर हिट फिलीम मिस्टर इंडिया से एडप्ट किया जाएगा। मतलब कि जिस तरह से अनिल कपूर घड़ी पहन के गायब हो जाते थे ठीक उसी तरह से इस फिलीम में भी होगा। लेकिन बाकी चीजें काफी अलग होंगी क्योंकि इस सिरीज को एक अलग कालपनिक यूनिवर्स की तरह बनाया जाएगा। जिस तरह से हमने एमस्यू में देखा था। फिलीम से जुड़ी बाकी की अपडेट बहुत ही जल्द आने वाली है। पर सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस फिलीम में लीड एक्टर के तौर पर किसे लेना चाहिए। अब ऐसे तो बॉली वूड में कई एक्टर हैं लेकिन ये रोल किसके उपर सूट करेगा ये देखने वाली बात होगी। वैसे आपको क्या लगता है इस फिलीम में मिस्टर इंडिया के रोल में किसे लेना चाहिए हमें कवर में जरू बताएं। तो दोस्तों ये थी कुछ आपकामिंग बॉली वूड सूपर हीरो फिलीम जो आने वाले कुछ दिनों और सालों में हमें देखने को मिलेगी। तो आप इन फिल्मों में से किस फिल्म के लिए सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हैं हमें कवर में जरू बताएं। वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ भी फेस्बूक रेस्टर पर जरू सेर करें और चलों को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें धन्यवाद